नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका agricultureworld में। दोस्तों, आज हम ऐसे रोग के बारे में बात करने वाले हैं जो टमाटर के पूरे ही फल को गला देता है। तो आइए बात करते हैं इसके बारे में। उससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आपको कृषि संबंधित सभी जानकारियाँ समय-समय पर मिलती रहती है। तो आइए बात करते हैं टमाटर की फसल में फल गलन रोग के कारण फलों पर काले और भूरे रंग के धब्बे आपको दिखाई देते हैं और ये धब्बे धीरे-धीरे बढ़ते जाते हैं और फल से अंदर से ही गलाकर सुखा देते हैं। इस रोग का फसल में अधिक प्रकोप होने पर हमारी पैदावार कम हो जाती है। दोस्तों, अगर बात करें इसके बचाव के बारे में, तो इसके बचाव के लिए हमें फसल चक्र अपनाकर फसल लगानी चाहिए। साथ ही हमें रोग प्रतिरोधी किस्मों का चयन करना चाहिए और पौधे को हमेशा उपचारित करके ही रोपाई करनी चाहिए और रोगी फलों को अपने फसल से तोड़कर खेत से अलग कर देना चाहिए, जिससे कि इसका हम पूर्ण रूप से बचाव कर सकते हैं। क्योंकि जो टमाटर की फसल में फल गलन रोग आता है, ये एक बहुत ही भयंकर रोग होता है। दोस्तों, अगर बात करें हम इसके रासायनिक नियंत्रण की, टमाटर की फसल में फल गलन रोग का हम रासायनिक नियंत्रण कैसे कर सकते हैं, तो आइए जानते हैं इसके बारे में। रासायनिक नियंत्रण के लिए 500 ग्राम कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 50% डब्ल्यू पी को हम 200 लीटर पानी में घोलकर प्रति एकड़ खेत में इसका छिड़काव करें, या 100 मिली डाइफेनाकोनाजोल 25% ई सी को 200 लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करें। इस प्रकार से हम अपने टमाटर की फसल में जो फल गलन रोग आता है इस पर रासायनिक नियंत्रण कर सकते हैं, यानी कि 500 ग्राम ऑक्सीक्लोराइड और 100 मिली डाइफेनाकोनाजोल। इस प्रकार से इन दोनों से हम अपने टमाटर की फसल में फल गलन रोग पर रासायनिक नियंत्रण कर सकते हैं। दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और साथ ही वीडियो को अन्य किसान भाइयों को भी शेयर ज़रूर करना, जिससे कि उन्हें भी एक अच्छी जानकारी मिल सके। दोस्तों, साथ ही टमाटर की फसल से संबंधित अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।